हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल PINKI'S TAILER में। तो आज हम बता रहे हैं दोनों side border blouse piece cutting. तो यहाँ पर देखिए मैंने ये ब्लाउज़ की पीस ले ली है और इसमें ये दोनों साइड बॉर्डर है। तो देखिए एक बॉर्डर हमारे आस्तीन पर आएगा और एक आएगा कमर पर। तो देखिए इसको किस तरह से फैलाना है कि हमारे दोनों साइड आ जाए, आस्तीन पर भी और कमर पर भी। इसको मैंने डबल फोल्ड कर लिया है और इसको एक बार और मोड़ना है हमको। तो इसको एक फोर फोल्ड हो जाएगा। तो हमको एक सौ फैलाकर इस तरह से मोड़ लेना है। और यहाँ पर आस्तीन हमारी जो लंबाई है उससे एक इंच ज़्यादा लेंगे। तो यहाँ पर आप देखिए आस्तीन है साढ़े चार इंच, तो हम लेंगे यहाँ पर साढ़े पाँच इंच। तो हम साढ़े पाँच इंच पर एक निशान लगा देते हैं और इसको सीधा नीचे तक लाइन खींच देते हैं। तो देखिए मैंने सीधी लाइन खींच ली है। और अब इसके लिए हम जो नीचे का साइड है उसकी कितनी गहराई देंगे, ये देखिए हम दो या ढाई पर एक निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर हम दो पर लगा रहे हैं। आस्तीन की लंबाई साढ़े चार है तो गहराई दो की दे सकते हैं। और आस्तीन के हिसाब से हमको गहराई देनी पड़ती है। अगर आस्तीन ज़्यादा लंबी है तो गहराई भी बढ़ा देनी चाहिए। तो इस तरह से गोलाई मिला लेना है। और ये देंगे हम गहराई, तो गहराई भी हम आधा से पौना इंच तक गहराई दे सकते हैं। तो इस तरह से आगे के पल्लर में गहराई दी जाती है। तो पहले हम इसको कटिंग कर लेते हैं और इसके बाद जो गहराई है इसको कटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये जॉइंट है इसको काट देते हैं। मैंने इसको बीच से कट कर दिया है। और अब ये दो हिस्सा, दोनों आस्तीन की एक एक हिस्सा आपको लेना है। तो देखिए मैंने दोनों आस्तीन का एक एक हिस्सा लिया है और नीचे वाले दोनों हिस्से एक एक हिस्से छोड़ दिए हैं। इसको निशान के हिसाब से ही काट देना है। तो यहाँ पर इसकी गहराई भी कट चुकी है। और यहाँ पर जो आस्तीन कम पड़ेगी तो देखिए पहले हम नाप के दिखा देते हैं। यहाँ पर आठ इंच आ रहा है, थोड़ा सा कम आ रहा है आठ इंच में। तो इसमें हम पट्टी भी लगा सकते हैं। तो इसी बॉर्डर की हमको पट्टी लगाना है। तो जो नीचे साइड की हमारी कुछ थोड़ी सी बॉर्डर बचेगी वही यहाँ पर लगा देंगे। तो इसको साइड में रखते हैं और आगे और अब पीछे की पल्ला हमको बिछाकर उस पर निशान लगा देना है।
तो हमको कपड़े को रखना है उल्टा। ये हमारा सीधा साइड है और ये उल्टा साइड है। तो हमको इस साइड से बिछाना है ताकि निशान हमारे उल्टे साइड आने चाहिए। तो हमको इस तरह से कपड़े को फैला लेना है। ये मैंने डबल फोल्ड में रखा है कपड़ा। तो आप देख सकते हैं चौड़ाई कितनी लेनी है, मैं आपको अभी नाप कर दिखा देती हूँ कि हमको कपड़े की चौड़ाई कितनी रखना है। लंबाई और चौड़ाई का हमको दोनों तरह से नाप रखना है। तो लंबाई भी देखनी है हमको और चौड़ाई भी। तो चौड़ाई हम रख लेते हैं साढ़े बारह के करीब और यहाँ पर लंबाई लेना है हमको साढ़े तेरह इंच। हमारा ब्लाउज़ फिटिंग का है साढ़े तेरह इंच, तो हम रखेंगे यहाँ पर साढ़े चौदह इंच, क्योंकि नीचे आधा इंच सिलाई में चला जाएगा और आधा इंच ऊपर की साइड कंधों पर भी दब जाएगा। तो यहाँ पर मैंने साढ़े चौदह इंच पर एक निशान लगा दिया है। पीछे की साइड साढ़े चौदह पे लगाया। तो यहाँ पर हमको एक से डेढ़ इंच ज़्यादा लेना है आगे की साइड। तो यहाँ पर डेढ़ इंच ज़्यादा रखेंगे आगे की तरफ। तो देखिए यहाँ पर हमारा कपड़ा थोड़ा सा कम है, तो हम इसमें तीरा पट्टी दूसरे हमारे जो बचा हुआ कपड़ा है उसमें से निकाल लेंगे। तो यहाँ पर सोलह इंच नहीं आ रहा है, इसमें दो इंच कपड़ा कम पड़ रहा है, तो हम बेल्ट अलग से निकाल लेंगे, इसमें से बेल्ट पट्टी निकाल लेंगे तो हमारा कपड़ा पूरा हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने जो नाप लगाया है पीछे के हिस्सा का, तो हम पहले उसी का मेजरमेंट कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने पाँच इंच पर एक निशान लगाया है और ये आर्म होल का निशान लगा रही हूँ मैं छः इंच पर। शोल्डर मैंने पाँच इंच पर रखे हैं और इसी लाइन को सीधा खींच दिया है। और यहाँ पर जो कोना है यहाँ पर रखेंगे हम दो इंच का एक निशान। तो मैंने दो इंच पर निशान लगा दिया है। और अब लगा लेते हैं गले का निशान। तो गले पर मैंने दस इंच पर निशान लगाया है। मैंने पीछे के गला दस इंच लंबाई पर निशान लगा लिया है। और यहाँ पर चौड़ाई देख लेते हैं। तो चौड़ाई हमको मुड्ढों की साइड दो इंच पर लगाना है। और यहाँ पर देखिए हमको डाउन करना है, थोड़ा सा डाउन करना है, वो भी गले की साइड। गले की साइड हमको थोड़ा सा डाउन करना है ताकि हमारे मुड्ढे उतरते नहीं हैं। डाउन करने से हमारे मुड्ढे नहीं उतरेंगे। यहाँ पर देखिए मैंने लिया है तीन इंच की चौड़ाई, नीचे गले की साइड तीन इंच की चौड़ाई ली है। और इस निशान को हम सीधा मिला देते हैं।
तो इस तरह से मैंने निशान को सीधा मिला दिया है और इसमें थोड़ी सी गोलाई मिला देंगे। तो देखिए इस तरह से अंदाजे से हमको हल्के हाथों से गोलाई मिला देनी होती है। तो अब नाप लेते हैं हम सीना यानी चेस्ट का। तो यहाँ पर चेस्ट है अड़तीस इंच। तो इसके लिए हमको एक हिस्सा लेना है साढ़े नौ का। साढ़े नौ पर मैंने निशान लगा दिया और डेढ़ इंच का मार्जिन। तो यहाँ पर मैंने साढ़े नौ का निशान लगाया। आप लगाते हैं कमर का। तो यहाँ पर देखिए कमर है बत्तीस इंच, तो हमको आठ इंच पर निशान लगाना है। बत्तीस का चौथाई भाग आठ आता है। तो यहाँ पर हमको डेढ़ इंच की प्लेट और डेढ़ इंच और मार्जिन के लिए लेना है। लेना है और इसको हमको यहाँ पर भी डेढ़ इंच ही लेना है, थोड़ा सा ज़्यादा हो गया है। यहाँ पर देखिए मैंने डेढ़ इंच पर ही निशान लगा दिया है। इस निशान को हमको इस निशान से मिला देना है सीधा। तो देखिए सीधा निशान मिला लिया है। और इसी तरह से हमने जो मार्जिन वाला निशान लगाया है उस पर भी हम सीधा निशान खींच लेते हैं इस तरह से। यहाँ पर जो मैंने प्लेट के लिए कपड़ा छोड़ा है तो वो प्लेट यहाँ पर आना है। तो यहाँ पर हमको निशान लगाना है पाँच इंच पर, गले की साइड से पाँच इंच पर एक निशान लगाना है और वहाँ से लंबाई में भी हमको पाँच इंच लंबे निशान लगाना है। तो यहाँ पर हमने जो डेढ़ इंच प्लेट के लिए कपड़ा छोड़ा है तो हमको डेढ़ इंच ही लगाना है। इस तरह से डेढ़ को हमने डबल फोल्ड कर लिया है तो पौन इंच आता है। तो यहाँ पर हमको पौन इंच इस साइड और पौन इंच इस साइड तो डेढ़ इंच हो जाता है। ये डेढ़ इंच को हमको इस तरह से इसको तिरछी लाइन मिला देना है ऊपर तक, को निशान मिला लेना है और इस साइड भी इसी तरह से हमको लाइन खींच देना है। तो इसी लाइनों पर हमको सिलाई लगाना है। तो अब यहाँ पर हम एक गोलाई मिला देते हैं, जो हमने निशान लगाया था उसी से मिलाते हुए इस तरह से हमको आर्महोल का निशान मिला लेना है। तो चलिए अब हम इस पीछे वाले हिस्से की कटिंग कर लेते हैं, फिर इससे भी निशान लगा लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हम गले साइड से कटिंग करेंगे और गले साइड से कटिंग करते हैं तो इस तरह से हमारी गोलाई अच्छी आती है काटने में। अगर ऊपर से काटते हैं तो थोड़ा बहुत डिस्टर्ब हो सकता है, तो इसलिए नीचे से ही कटिंग करें। और ये जो हमने डाउन किया है वहीं से हमको कटिंग करना है। तो इस तरह से हमको इसी निशान पर काटते जाना है।
और ये हमने मार्जिन का निशान लगाया है, उसी हिसाब से हम मार्जिन की लाइन से ही काटेंगे। दोस्तों वीडियो पसंद आने पर लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें ताकि हमारे आने वाली नोटिफिकेशन आपको समय से मिलती रहे। तो चलिए इसको रख देते हैं साइड में। अब हम आगे वाले हिस्से में निशान लगा देते हैं। तो हमने जो आगे का कपड़ा जो बचा हुआ है इसी में हम आगे वाले पल्लर निकाल लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमको सिर्फ तीरा का निशान लगाना है, जहाँ तक हमारा तीरा आता है तो हमको लगाना है साढ़े बारह इंच पर एक निशान। तो यहाँ देखिए मैं साढ़े बारह इंच पर निशान लगा रही हूँ। इस तरह से हमको सीधी लाइन खींच लेना है और उसमें से हमको देखिए लाइन खींच चुकी है। और यहाँ पर हमको एक इंच ऊपर की साइड इस तरह से नोक बनाना है। और ये शोल्डर है तो शोल्डर हमने पीछे भी पाँच इंच पर रखे थे तो यहाँ पर भी हमको पाँच पर ही निशान लगाना है। और ये जो गला है निशान तो लगा ही है, उसको भी हम नाप लेते हैं दो इंच। और यहाँ पर लंबाई छः इंच रखेंगे आगे वाले गले की, आगे वाला गला है तो यहाँ पर हमने छः इंच लंबाई रखी है। और इसकी चौड़ाई दे देते हैं हम ढाई इंच पर। तो देखिए मैंने ढाई इंच पर निशान लगा दिया है और इसको भी हम इस तरह से सीधा निशान मिला लेते हैं और हल्की सी गोलाई भी लगा देंगे इसमें। और थोड़ी सी गोलाई ऊपर की साइड से इस तरह से लेकर आएंगे और इस तरह से हमारा गला बिल्कुल गोल हो जाएगा। तो यहाँ पर हमको रखना है आर्मोल। आर्मोल भी यहाँ पर हमको छः इंच पर ही निशान लगाना है, जो हमने पीछे की साइड छः इंच पर लगाया था और यहाँ पर भी छः ही लगाना है। तो इस तरह से सीधी लाइन खींच लीजिए आप। और वहाँ पीछे साइड हमने दो इंच पर निशान लगाया था इस कुन्ने से, तो आगे साइड लगाएंगे हम डेढ़ इंच पर। तो मैंने डेढ़ इंच पर निशान लगा दिया है और इसको हमको इस तरह से गुलाई मिलाते हुए उस निशान से मिलाकर जाना है। तो देखिए इस तरह से हमको गुलाई मिला लेना है। ये आगे वाला हिस्सा है तो यहाँ पर गहराई थोड़ी ज़्यादा होती है और पीछे की साइड थोड़ी कम होती है। और अब लगा लेते हैं सीना यानी कि चेस्ट का निशान। तो यहाँ पर हमको चौथा हिस्सा लेना होता है। तो यहाँ साढ़े नौ आता है। तो यहाँ ये जो हुक हाई पट्टी आती है उसमें आधा इंच कपड़ा चला जाता है और एक इंच पट्टी लगने पर हमारा बढ़ जाता है। एक इंच की पट्टी देते हैं हाई हुक की, यहाँ पर आधा इंच चला जाता है। तो समझिए कि हमारा आधा इंच बढ़ जाता है, पट्टी में एक इंच बढ़ता है और आधा इंच घट जाता है तो आधा इंच बढ़ता है। तो इसी हिसाब से मैंने पाव इंच कम किया है, सवा नौ पर निशान लगाया है, ये डेढ़ इंच का मार्जिन दिया है।
और यहाँ पर कमर में भी हमको बत्तीस कमर है तो आठ इंच आता है एक चौथा हिस्सा। तो जैसे कि हमने ऊपर बताया कि पाव इंच यहाँ पर कम रखना है। और ये जो सामने प्लेट आती है हमारी तो उसके लिए लेंगे हम दो इंच और डेढ़ इंच का मार्जिन। और अब इस निशान को हम इस तरह से सीधा मिला लेते हैं और ये मार्जिन वाला निशान भी इस तरह से मिला लेंगे। तो चलिए अब कटिंग कर लेते हैं। यहाँ पर गले साइड से कटिंग कर रहे हैं हम। तो यहाँ पर देखिए गोलाई के हिसाब से ही हमको कटिंग कर लेना है। और अब काट लेते हैं आर्म होल। तो गले और आर्म होल की पट्टियाँ हमको ऐसे ही नहीं फेंकना है, इनको संभाल कर रखना है। तो देखिए इस तरह से कटिंग करने के बाद अब आ जाते हैं तीरा की साइड। तो तीरा की साइड हमको एकदम से कुन्ना नहीं बनाना है, नीचे हल्की सी गोलाई लेना है इस तरह से। देखिए यहाँ पर आपको गोलाई दिख रही होगी और आगे साइड जो जुड़ा हुआ है उसको भी मैंने कट कर लिया है दो हिस्सों में। तो देखिए जी आर्म होल की जो पट्टियाँ बची हैं इसी में से हम निकालेंगे आई और हुक की पट्टियाँ। तो इसको हम निकाल लेते हैं कपड़े में से अलग। और इसको देखिए हमको इस तरह से मोड़कर दोनों पट्टियाँ हमको एक साथ निकाल लेनी है। तो आई पट्टी थोड़ी चौड़ी लगती है और हुक पट्टी लगती है पतली, क्योंकि वो अंदर की साइड रहती है। और आई पट्टी एक इंच आगे निकालनी चाहिए, इस तरह से लगाते हैं। तो यहाँ पर निकालेंगे हम तीरा यानी कि बेल्ट पट्टी। तो यहाँ पर बेल्ट पट्टी के लिए हम कपड़े को डबल कर लिया है और नाप कर देख लेते हैं ब्लाउज़ के पल्ला से कि उसमें आ रहा है या नहीं। तो इस तरह से देखिए हमारा ये कपड़ा थोड़ा सा कम पड़ रहा है तो हम इसको थोड़ा आगे बढ़ा लेंगे। इस तरह से देखिए मैंने थोड़ा सा आगे बढ़ा लिया है और अब इसको इस तरह से मिला के रख लेते हैं और इसमें सीधी लाइन खींच लेते हैं। ब्लाउज के पल्लर से हम इस तरह से सीधी लाइन खींचेंगे ताकि एक लाइन में बना रहे, बेल्ट पट्टी सीधी निकले। और यहाँ से इसको कट करके अलग निकाल देते हैं।
और यहाँ पर अब हमको देखना है लंबाई। तो लंबाई चाहिए थी हमको सोलह इंच। सोलह इंच लंबाई चाहिए तो हमने सोलह पर ही निशान लगा दिया है। इस तरह से मैंने सीधा निशान लगा दिया है। और यहाँ पर भी जहाँ पर हमने पल्ला सेट किया है वहाँ पर निशान लगा लेना है, क्योंकि इसी निशान पर हम कटिंग करेंगे। तो देखिए हमारा निशान लग चुका है और इस निशान को हम यहाँ से कटिंग करके ये कपड़ा जो एक्स्ट्रा है उसको निकाल देंगे। और ये हमारा बेल्ट पट्टी बच चुकी है तो इसको भी हम निशान से कटिंग कर देंगे। और हाँ, अगर आप हमारे WhatsApp ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो अपना नंबर हमको कमेंट में भेज सकते हैं। अभी हमारे ग्रुप में करीब डेढ़ सौ लोग जुड़ चुके हैं हमारी सिलाई शुरू से सीखने के लिए। तो यहाँ पर चार महीने का कोर्स होता है, उसमें आपको शुरू से लेकर एंड तक सारी सिलाई सिखाई जाएगी, जैसे कि सिंपल ब्लाउज से लेकर समीज, kurti, designer blouse, designer kurti, modern blouse सभी प्रकार की सिखाए जाएंगे। और कई प्रकार की सलवार कटिंग, सिलाई, ड्रेस, लहंगा वगैरह सभी का कोर्स पूरा किया जाएगा। तो यहाँ पर अपना WhatsApp नंबर आप हमारे कमेंट में लिखकर भेज सकते हैं अगर आप हमारे ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो। और इसमें आपको पहले शुरुआती महीने में तीन सौ पचास रुपये भरने होंगे और बाकी के तीन महीनों में आपको पाँच सौ रुपये प्रति माह लगेंगे। और यहाँ पर आपकी सिलाई में कमी निकालने का मौका नहीं रहेगा, सारे डाउट क्लियर कर दिए जाएंगे। कोई भी नहीं बताता है वो स्टेप हम बताएंगे आपको यहाँ पर, और हर बारीक चीज़ आपको सिखाई जाएगी। तो thank you दोस्तों, देख लीजिए आप कि गले की पट्टियाँ कैसे काटते हैं। इस तरह से तिरछी पट्टी हमको काटनी होती है और सारी पट्टियाँ काटने के बाद हम आपको बताएंगे कि किस तरह से हमको पट्टी को जोड़ना होता है। तो देखिए जो गले की हमारी पट्टी बची हुई थी उसी में से सारी पट्टियाँ निकाल आएंगी। तो इस तरह से हमको कम कपड़े में भी पूरा ब्लाउज बनाना पड़ता है। तो देखिए इस तरह से जो हमारी पट्टियों की ये जो नोक होती है उसके लिए हमको उसी प्रकार की पट्टी ढूंढ कर लगानी पड़ती है। जैसे कि हमने छः से सात पट्टियाँ कटिंग की हैं और देखिए इसकी जो नोक ज़्यादा लंबी है तो उसी तरह की हमको एक पट्टी चाहिए।
और अगर नहीं है तो हम उसको थोड़ा कट भी कर सकते हैं, पर ये देखिए उसी के हिसाब की ये पट्टी है। तो इस तरह से हमको उसके ऊपर से पट्टी रखना है, एक इस साइड से और एक उसके ऊपर दूसरी साइड से। और अगर ये छोटी, इसकी नोक कम है, छोटी साइज है, तो इसको हम इस प्रकार की पट्टी रखेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। और देखिए इस तरह से हमारी पट्टी एकदम सीधी बनकर आएगी। तो इस तरह से आपको समझ में आ चुका होगा। तो thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। आप हमारी वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें सब्सक्राइब करने के बाद। तो thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो।